BIHAR SHIKSHAK BAHALI 2019-20 संबंधित बड़ा अपडेट हम आपको बता दें कि CTET दिसंबर 2019 केस की सुनवाई 13 नवंबर 2020 को होने की पूर्ण संभावना है। आपको बता दें कि दो नंबर पर कल ये केस पटना high court में लिस्टेड हो सकता है और बड़ी सुनवाई आपको देखने को मिल सकती है। आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं कि 112 नंबर पर 9 नवंबर 2020 को जो केस लिस्टेड था उस केस की सुनवाई अब 13 नवंबर 2020 को संभव है। दो नंबर पर लिस्टेड हो सकता है केस और बड़ी सुनवाई आपको देखने को मिल सकती है। इस बीच आज फिर एक इंटरवेनर ने इस केस में सीए फाइल किया है। लगातार इस केस पर प्रेशर बनते जा रहा है। आप देख सकते हैं कि 9, 11 और 12 नवंबर, आज 12 नवंबर है और आज रोशन कुमार झा नामक एक अभ्यर्थी द्वारा फिर से सीए फाइल किया गया है। पिछले दिनों 112 नंबर पर केस लिस्टेड था और अब सुनवाई की घड़ी नज़दीक आ गई है। लगातार अभ्यर्थियों में हलचल गतिरोध के बाद आज पटना high court से ये बड़ी खबर हम आपको दे दें। ऐसे में अभ्यर्थियों में कई तरह के सवाल हैं। प्रिंस मिश्रा जो कि इंटरवेनर के वकील है, उनके द्वारा जो बड़ा अपडेट दिया गया है ट्विटर के माध्यम से, इस अपडेट के बाद अभ्यर्थी लगातार हमसे सवाल पूछ रहे हैं कि क्या सुनवाई है, क्योंकि पटना high court के वेबसाइट में किसी भी प्रकार का कोई भी अपडेट नहीं आया। ऐसे में सुनवाई कैसे? हम आपको बता दें कि 112 नंबर पर पिछले दिनों केस लिस्टेड था और 112 केसों को सुनते सुनते माननीय न्यायाधीश यहां तक पहुंचे। ये सूत्रों के हवाले से हम आपको खबर दे रहे हैं कि अब 110 केसों तक की सुनवाई हो चुकी है और दो केस के बाद कल दो या तीन नंबर पर यह केस लिस्टेड हो सकता है। ऐसे में कल अनिल कुमार उपाध्याय माननीय न्यायाधीश कल कितने केसों को देखेंगे अपने बेंच में? रेगुलर डे के केसों को आप देख सकते हैं, मात्र एक केस को देखने का आज कॉज लिस्ट जारी हुआ है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि ये एक केस और इसके अलावा जो अन्य केस है उनको देखने की बात सामने आ रही है। और इस बीच कल पटना high court में रितिका रानी आपकी अधिवक्ता कुल छः केसों को देखेंगी। इसके अलावा आपके CTET दिसंबर केस के अलावा छः केस और उनके पास है जो भी लिस्टेड है कल ही। और बहुत गहमा गहमी भरा दिन कल होगा और कल की सुनवाई पर पूरे बिहार की नज़र होगी। BIHAR SHIKSHAK BAHALI से जुड़े तमाम अभ्यर्थियों में हलचल है कि कल की सुनवाई में क्या होता है, क्योंकि बड़ी सुनवाई दिवाली से पहले बड़ी सुनवाई कल और इसके बाद अगर आगे तिथि बढ़ती है तो आप समझ सकते हैं कि 31 जनवरी 2021 को CTET का ऐलान हो चुका है। इस बीच में अभ्यर्थी चाहते हैं कि किसी तरह इस केस में फैसला हो जाए और अभ्यर्थियों को मौका मिल जाए। अब आगे देखना यह है कि सुनवाई में कल क्या निकल कर आता है। संभावना है कि कल दो से तीन नंबर पर यह केस सुनवाई पर होगी। पटना high court के वेबसाइट पर किसी प्रकार का अपडेट इस संबंध में नहीं है, पर सूत्रों के हवाले से हम आपको ये बता रहे हैं कि सुनवाई कल होगी और दो नंबर पर सुनवाई होने की संभावना कल की तिथि में है। और अब कल सुनवाई के संबंध में बड़ा अपडेट हम आपको देंगे।
अभी की बड़ी खबर की कल 13 नवंबर 2020 को पटना हाईकोर्ट में CTET दिसंबर अभ्यर्थियों के केस की सुनवाई होने की पूर्ण संभावना है। ऐसे में हमने इंटरवेनर रोशन कुमार झा से भी बातचीत की और उन्होंने हमें बताया कि इस केस में जैसा कि सप्लीमेंट्री फाइल किया गया उनके द्वारा, इसमें उन्होंने क्यों मौका CTET दिसंबर अभ्यर्थियों को नहीं दिया जाए, इस संबंध में जो भी बातें उनके द्वारा रखनी थी उन्होंने रखा, ऐसा उनका कहना है। आपको बता दें कि SHIKSHA SUDHar ROJGAR इस संबंध में निष्पक्ष है और जो भी इंटरवेनर है या सरकारी वकील है, हम सभी से संपर्क करते हैं और सही और सटीक जानकारी आपको देने की कोशिश करते हैं। ऐसे में जो रोशन कुमार झा है इस केस में इंटरवेनर है और उनके द्वारा जो सीए फाइल किया गया है उनसे भी हमने बातचीत की और आपको बता दें कि आपके अधिवक्ता को भी सीए की प्रतिलिपि मिलने की बात सामने आई है और अब आगे देखना है कि कल जवाब क्या दिया जाता है अधिवक्ता द्वारा और बड़ी सुनवाई कल आपको देखने को मिलेगी। कल 2 या 3 नंबर पर प्रातःकाल में 11 से 12 बजे के बीच में माननीय न्यायाधीश अनिल कुमार उपाध्याय की बेंच में केस की सुनवाई होने की संभावना। आपको बता दें कि SHIKSHA SUDHar ROJGAR के पास ये अपडेट पहले से था कि सुनवाई की संभावना है, पर वेबसाइट पर किसी प्रकार की कोई अपडेट नहीं थी और हम ये चाहते थे कि आपको सीधे खुशखबरी दें, पर प्रिंस मिश्रा माननीय अधिवक्ता द्वारा ट्विटर हैंडल के द्वारा ये सार्वजनिक किया गया कि कल CTET दिसंबर अभ्यर्थियों के केस की सुनवाई है। इसके बाद लगातार हमारे पास फ़ोन कॉल की झड़ी लग गई कि क्या कल सुनवाई है। ऐसे में हम आपको बता दें कि कल पटना हाई कोर्ट में पूर्ण रूप से सुनवाई की संभावना है। पिछले दिनों 112 नंबर पर 9 नवंबर को जो केस लिस्टेड था उसी केस की सुनवाई अब होने जा रही है और आप अभ्यर्थियों को बता दें कि आपके वकील पूर्ण रूप से तैयार हैं और कल बड़ी सुनवाई आपको देखने को मिल सकती है। इस केस में कई इंटरवेनर भी खड़े हुए हैं और लगातार इंटरवेनरों के द्वारा भी सीए फाइल किया जा रहा है और क्यों मौका नहीं दिया जाए इस संबंध में कई दलीलें दी गई है, पर आपके अधिवक्ता का कहना है कि घबराए नहीं, आपने जो दलील दी है और आपने हाईकोर्ट पटना में जिस तरह केस को मजबूती से रखा है, जीत सुनिश्चित नजर आ रही है और अधिवक्ता सक्षम है इस केस में बड़ी बहस को आगे बढ़ाने में। और हम आशा करते हैं कि कल बड़ी बहस आपको देखने को मिले। 13 नवंबर 2020 को पटना हाई कोर्ट में दीपावली से ठीक पहले इस केस की सुनवाई कई मायनों में अभ्यर्थियों के लिए मील का पत्थर साबित हो सकता है। पहले से CTET बीटेट पास अभ्यर्थियों ने लगातार इसमें सप्लीमेंट्री फाइल करके इंटरवेनर बन के केस में कई बड़े दलीलें रखी हैं कि क्यों अभ्यर्थियों को मौका नहीं दिया जाए। CTET दिसंबर अभ्यर्थियों की तरफ से दलील है कि जब नोटिफिकेशन में बार-बार तब्दीली की गई और प्राथमिक शिक्षा के निदेशक द्वारा ये लेटर जारी किया गया कि नियुक्ति प्रक्रिया के अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी अगर अर्हता को प्राप्त करते हैं तो वो आवेदन के लिए योग्य है। इस बात को हमने पुरजोर तरीके से रखा। साथ में बार बार नोटिफिकेशन के साथ छेड़छाड़ की गई है तो अब क्यों नहीं? जब भी किसी नोटिफिकेशन के साथ छेड़छाड़ होती है तो नोटिफिकेशन को रद्द करके नया नोटिफिकेशन लाने का प्रावधान है। और ऐसी स्थिति में पटना हाईकोर्ट के न्यायाधीश द्वारा भी ये पूछा गया कि किसने हक दिया नोटिफिकेशन को इस तरह तोड़ने और मरोड़ने का। आपको बता दें कि आर्टिकल 14 समानता का अधिकार इस मुद्दे पर आपकी रक्षा कर रहा है और सभी को समान अवसर मिलना चाहिए, ये भी बड़ी बात है। आपको बता दें कि ये कोई नौकरी नहीं मिल रही है, सिर्फ नियोजन की प्रक्रिया में आपको आवेदन करने का मौका मिल रहा है इस केस से। ऐसे में माननीय न्यायाधीश इसमें बड़ा फैसला अभ्यर्थियों के पक्ष में दे सकते हैं। आगे अब देखना यह है कि कल इस केस की सुनवाई पटना हाईकोर्ट में जब होती है तो क्या निकल कर आता है। जैसे ही कोई ताज़ा अपडेट हमारे पास आएगा हम आपको विश्लेषित करेंगे। हम पटना हाईकोर्ट के वेबसाइट पर कोई भी अपडेट न देखकर आपको अपडेट नहीं दे रहे थे, पर जब प्रिंस मिश्रा अधिवक्ता द्वारा अपडेट किया गया कि सुनवाई हो सकती है Neeraj कुमार के केस में, तब हमने भी आपको अपडेट कर दिया। और अब संभावना यह है कि कल दो या तीन नंबर पर CTET दिसंबर अभ्यर्थियों के केस की सुनवाई संभव है। और देखना यह है कि सुनवाई के बाद क्या निकल कर आता है, फिर तारीख पे तारीख मिलती है या कल बड़ा फैसला आपके लिए आ सकता है। आज कयामत की रात है और कल का दिन अभ्यर्थियों के लिए बड़ा दिन होगा। पहले से बीटेट CTET पास अभ्यर्थी और साथ में CTET दिसंबर अभ्यर्थियों के कलेजे पर हाथ है कि क्या होगा कल। अब देखना यह है कल की सुनवाई के बाद क्या निकल कर आता है। मैं हूं Neeraj और आप हैं SHIKSHA SUDHar ROJGAR के साथ, तो जुड़े रहें। मिलते हैं कल एक बड़े अपडेट के साथ। कल सुनवाई होगी कि नहीं संशय की स्थिति है, पर आशा है कि कल सुनवाई हो करके इस केस में कुछ न कुछ बड़ा मिले आपको। धन्यवाद।